Hello students, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। तो बच्चों आज हम सभी सॉल्व करेंगे हमारे सब्जेक्ट सोशल स्टडीज़ की worksheet वीक 22 क्लास फिफ्थ की मैं यहाँ बात कर रही हूँ। Chapter 17 governing bodies of the world. तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Dear children, there are mainly three parts of government to run the country according to the rules framed by the constitution. तो बच्चों जो रूल्स कॉन्स्टिट्यूशन ने फ्रेम किया है उसके अकॉर्डिंग गवर्नमेंट थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन है, name the three parts of the government which help the government to run the country smoothly. तो बच्चों कौन कौन से वो थ्री पार्ट्स हैं? तो बच्चों फर्स्ट है लेजिस्लेटिव, सेकंड है बच्चों एग्जीक्यूटिव एंड थर्ड है judiciary. Okay students, next question है बच्चों, what are the functions of the three organs of the government. बच्चों गवर्नमेंट के जो थ्री, अ, फंक्श-, ऑर्गन्स हैं उनके क्या-क्या फंक्शन हैं? तो बच्चों फर्स्ट है लेजिस्लेटिव। लेजिस्लेटिव का क्या फंक्शन है? विच फॉर्म्स लॉ, जो बच्चों लॉ बनाती है। Executive, which executes the law, जो कानून को एग्जीक्यूट्स करती है। ठीक है बच्चों, and last one is judiciary. तो बच्चों जुडिशियरी का क्या फंक्शन रहता है? Which works for justice, works for जो न्याय के लिए काम करती है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, व्हाट इज कॉन्स्टिट्यूशन। कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है बच्चों? Rules and laws are needed to run the government. बच्चों सरकार को चलाने के लिए कुछ रूल्स और लॉज की ज़रूरत होती है। ठीक है, the book of these rules and laws is called the constitution. और बच्चों इसकी जो बुक है रूल्स और लॉज की, इसे हम कॉन्स्टिट्यूशन कहते हैं। Why does a country needs a constitution. बच्चों एक कंट्री को कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत क्यों है? तो यहाँ लिखेंगे a constitution is needed for any country to run properly. बच्चों किसी एक कंट्री को प्रॉपरली रन करने के लिए, चलाने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन की ज़रूरत होती है। It gives freedom to the people to work within the limits of the rules. Next question है बच्चों, when did our constitution came into force. बच्चों हमारा जो संविधान है वो कब लागू हुआ था? तो our constitution came into force on 26 January 1950। Next question है बच्चों, write the national symbol of India in the oval as given below with the help of example. अब देखिए बच्चों, आपको यहाँ पे बताना है कि इंडिया का नेशनल एम्बलम कौन सा है? अशोक पिलर। इंडिया का नेशनल सॉन्ग कौन सा है बच्चों? वंदे मातरम। बच्चों इंडिया का नेशनल एंथम सॉन्ग कौन सा है? जन गण मन। बच्चों इंडिया का नेशनल फ्लैग है तिरंगा। नेशनल ट्री कौन सा है बच्चों? Banyan tree. इंडिया का नेशनल फ्लावर कौन सा है? लोटस। इंडिया का नेशनल बर्ड कौन सा है बच्चों? पिकॉक। इंडिया का नेशनल एनिमल कौन सा है बच्चों? टाइगर। इंडिया का नेशनल गेम कौन सा है बच्चों? हॉकी। इंडिया का नेशनल फ्रूट है मैंगो। और बच्चों इंडिया की नेशनल रिवर कौन सी है? तो इंडिया की नेशनल रिवर है गंगा। तो बच्चों देखिए, आप सभी एक इंडिया में रहते हैं, भारत में रहते हैं, तो आप सभी को इसके बारे में पता होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो इस तरह से आप सभी को अपनी WORKSHEET को सॉल्व करना है। आई होप बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं बच्चों कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए रेड बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching the video. Have a nice day students.